और सियासत के बाद बात क्रिकट की तो विराट से पूरा देश पचासवी संचूरी की उम्मीद लगाए बैठा था। में फैंस जूम रहे हैं और क्रिकेट की दुनिया को एक नया लिजन्ड मिल चुका है मुंबई में विराट की सुनामी आ गई विराट ने सबसे विराट पारी खेल डाली विराट से पूरा देश पचासमी सेंचुरी की उम्मीद लगाए बैठा था विराट ने वानखेडे स्ट्रेटियम में सबसे ज़्यादा सेंचुरी का रिकॉर्ड तोड़ दिया क्रिकेट के भगवान के सामने उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया विराट ने सचिन की 49 सेंचुरी के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ते हुए 50 वां शतक लगाया विराट ने 290 मैचों में 50 शतक लगाये जबकि सचिन ने 463 मैच में 49 शतक बनाए थे जैसे ही विराट ने 50 शतक लगाया उन्होंने अपना हेलमेट निकाला और मैच देख रहे सचिन के सामने जुग गए देखिए स्टैंड से सचिन भी तालियां बजा कर विराट को चियर करते रहे सचिन और विराट के बीच की ये केमिस्टरी पूरी दुनिया ने देखी जब विराट ने सेंचुरी लगाई तो उनकी पत्नी अनुषका की खुशी का ठिकाना नहीं था अनुषका भी तालियां बजाती हुई विराट को चियर कर रही थी इससे पहले विराट ने सचिन का एक और RECORD भी तोड़ दिया सचिन ने एक World Cup में सबसे जादा 673 रन बनायी थे विराट ने सचिन के इस RECORD को भी पीछे चोड़ दिया विराट की पारी सही मायनों में विराट पारी थी एक ऐसी पारी जो हमेशा के लिए क्रिकेट के इतिहास में दर्ज हो गई गौर करने वाली बात ये भी रही कि विराट ने शतकों की हाफ सेंचुरी मुंबई के वानखेडे स्टेडिय में बनाई जो सचिन का होम ग्राउंड है जिसने भी विराट की ये पारी देखी वो बस देखता रहे गया गोली की तरह विराट के बैट से शॉट्स निकले न्यूजिलेंड के बॉलर्स के पास विराट की कोई काट नहीं थी देखे विराट ने मैदान के हर कोने में बहतरीन शॉट्स खेले जिसकी बदौलत टीम इंडिया न्यूजिलेंड के सामने पहार जैसा स्कोर खड़ा करने में कामयाब हो गई विराट जब आउट हुए तो सचिन खड़े होकर उनके लिए तालियां बजा रहे थे सचिन ने ट्वीट कर कहा मैं खुश हूँ कि नौजवान अब विराट खिलाडी बन गया है मुझे खुशी है कि एक भारती खिलाडी ने मेरा रिकॉर्ड तोड़ा वाकई विराट की ये पारी विराट थी पूरा देश ही नहीं बलके दुनिया के क्रिकेट फैंस इस पारी को देख रहे हैं विराट के पारी के बदौलत टीम इंडिया ने इतना बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया जिसका पीछा करने में न्यूजिलैंड के टीम धराशाई हो गई ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटी